Hey everyone, welcome back to our channel. कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज का वीडियो आधारित है whipped क्रीम पे। whipped क्रीम को लेके बहुत ज़्यादा लोगों में कन्फ्यूजन होता है कि उसे स्टोर कैसे करें और कैसे लाएं, उसे कैसे फेंटें। सबको क्रीम को लेके बहुत ज़्यादा ही क्वेश्चनिंग होती है। सब लोग बोलते हैं कि हमारा क्रीम तो ख़राब हो गया, वो अच्छा से नहीं हुआ, दस दिन के अंदर ख़राब हो गया। तो इसी के सिलसिले में आज का हमारा वीडियो है, खासकर उन लोगों के लिए जिनको इसको लेके ज़्यादा कन्फ्यूज़न है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। मार्केट में बहुत ही सारे ब्रांड के हमारे व्हिपिंग क्रीम मिलती है, जैसे कि ट्रोपोलाइट हो गया, सन गोल्ड हो गया और ये है स्टार विप। सारे ही क्रीम बहुत अच्छे होते हैं, बस इनको रखने का और इनको विप करने का जो नियम है वो हमें पता होना चाहिए, तो कोई भी क्रीम ख़राब नहीं होता है। तो मार्केट में कुछ इस तरह से पैक मिलता है व्हिपिंग क्रीम का, आप देख रहे होंगे। तो बस वन लॉक इधर से खुलता है और सेकेंड बार में ये पैकेट अच्छे से खुल जाता है। हमें यह इसको कट करने की कोई ज़रूरत नहीं होती है। तो आसानी से आप पैक को ओपन करके इसमें अपना क्रीम को इस्तेमाल कर सकते हैं और फिर बाद में आप इसे जैसे था उसी तरह से लॉक करके आप इसको फोल्ड करके इस पर आप स्टेपलर की सहायता से इसको फिर से लॉक कर सकते हैं और आसानी से आप इसे डीप फ्रीजर में रख सकते हैं। आप ध्यान से सुन लीजिए, डीप फ्रीजर यानी जहाँ पे हम लोग आइस जमाते हैं ना, उस जगह पे हमें इसे रखना है। सेकेंड नंबर, अगर हमको इस डब्बे में इस क्रीम को स्टोर नहीं करनी है तो इस क्रीम को पूरे के पूरे किसी एयर टाइट कंटेनर में ट्रांसफ़र करके हम उसे डीप फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। तीसरी बात इसमें ध्यान ये देना है कि जब भी हम क्रीम लाते हैं तो वो वन के जी का या टू के जी का पैक में आता है और एक बार में हम लोग इतना इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो आपको बस ये ध्यान देना है कि आपका एक बार में कितना क्रीम आपका लग जाता है, उसी तरह से आप इसे दो से तीन या चार भागों में बांट लीजिए अपने रिक्वायरमेंट के अनुसार और उसे उसी तरह से छोटे छोटे एयर टाइट कंटेनर जो आती है उसमें आप पैक करके रख सकती हैं, या फिर जिपलॉक जो पोलोथीन आती है उसमें आप इसको पैक करके आसानी से आप डीप फ्रिज में स्टोर कर सकती हैं, जहाँ पे हम लोग आइस क्यूब जमाते हैं। अब इस अवस्था में अगर आपको सेम डब्बा यानी सेम कंटेनर में इसे स्टोर करनी है तो इस अवस्था में आपका जहाँ तक क्रीम ख़त्म हुआ है उस जगह से आप इसे फोल्ड कर लीजिए। अब फोल्ड करके वहाँ पे आप स्टेपलर लगा दीजिए तो ये आसानी से लॉक हो जाता है और डब्बा का साइज़ भी हमारा छोटा हो जाता है। तब इसे हम लोग डीप फ्रिज में आसानी से स्टोर कर पाएंगे और हमारा क्रीम गिरेगा भी नहीं। जब ये पैक होता है तो इसे हम जैसे भी चाहें डीप फ्रिज में रख सकते हैं, ये नहीं गिरेगा। लेकिन एक बार खुल जाने के बाद थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कि अगर ये हम लोग जैसे नीचे तरफ से साइड से रखते हैं तो ये गिर जाता है, तो इसको हमको खड़े ही रखना पड़ता है डीप फ्रीजर में। तो उसके लिए आप इसको बैंड करके आप स्टेपलर मार दीजिए, तब जाके ये अच्छे से सेट हो जाता है। बिल्कुल इस तरह से जैसा कि मैं आपको अभी फ्रिज में दिखा रही हूँ, इस तरह से आप इसे यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, जैसा कि अभी डीप फ्रीजर में ये स्टोर है।
जब हम क्रीम फेंटते हैं तो क्रीम फेंटते समय बस हमें इतना ध्यान देना है कि जब भी हम क्रीम फेंटें हमारा क्रीम रूम टेम्परेचर पे हो, ना ही ज़्यादा ठंडा हो और ना ही ज़्यादा गर्म हो, उस अवस्था में इसे हमें फेंटना होता है। और जो हमारा बीटर का जो स्पीड होता है वो नॉर्मल रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा हाई नहीं, गर्म नहीं होना चाहिए, रुक रुक के बीट करना चाहिए। उस अवस्था में हमारा जो क्रीम है बहुत ही अच्छा से व्हिप होता है, जैसा कि अभी आप देख रहे हैं। तो होप सो गाइज आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। अगर आपके लिए ज़रा सा भी वीडियो हेल्पफुल रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फ्रेंड और फैमिली में शेयर कीजिए और हाँ, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ऑन कर दीजिए, जिससे हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा सबसे पहले। तो इसी तरह हमारा वीडियो देखने के लिए और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया और इसी तरह हमारा वीडियो देखते रहिए। Thanks for watching guys, take care, bye bye, अपना ध्यान रखिएगा।